तो डियर स्टूडेंट आज किस वीडियो में बात करेंगे बीए सिक्स समस्टर के प्लिटिकल साइंस यानि राजनिती साफ्तर के फस्ट पेपर के MCQ टाइप के मोस्ट इंपार्टन कोश्चन एंसर के बारे में तो जिन जिन भी इनवर्स्टीम परिच्छा हैं सिक्स समस्ट लगी हुई है और उनका सब्जेक्ट ठीक है राजनिती फाफ्तर यानि की प्रिटिकल फाइंस है फस्ट पेपर की परिच्छा होने वाली है तो उन सभी चात्रवा चात्रों के लिए वीडियो काफी ज्यादा है तो बिना देरी के वीडियो को सुरू करते हैं और वीडियो अटवियो है मनुअस्रमत ठीक है तो धघाeled से सुन लिए मनुअस्रमत जो है सब्सक्राइब कर लेकर और मानो जाती के बारे में ठीक है और प्लस साथ साथ में उसमें कैफे हर चीज हो रही है मानो समाज में ठीक है इन सब चीजी को बारे में बताया गया है वही खुश्चन है कि मनु असमत की कि इतिहास कारं ने मन अस्रमत जोकी एक धर्म ग्रंत को बाद की प्रमुखो या फिर रचना माना है ठीक है तो उस प्रमुख बिद्वान का नाम है ध्यान लखेंगे राधा मुकुद मुकरजी ने इस बात को माना है अगला कोश्चन है कि मनु के अनुसार राजा प्रकत के कितने सेष्ट अतत्तों के स्रमनुवित रूप से निर्मित है अगला के प्रमुख बिद्वान और प्रमू के अनुसार बीवा कितने प्रकार के होते हैं निर्फ हषगाों कितने अंग है साथ है ठीक है अगला प्रशन है कि मनु अस्मृत बाइबिल की अपेच्छा कही अधिक अनुपम उत्क्रष्ट और बौधिक ग्रंथ है यह कथन कौन से बिद्वान का है ठीक है तो यह जो बात है प्रों बिद्वान नित्से ने कहीए डीरंबर सही जबाब होगा अगला की म अधिक है ठीक है जो अधार माना जाता है किस चीज के अधार जो किस ने किया है उनका नाम है बिलियम जोन्स ठीक है मनु अस्मत और मनु सब्द किस सब्द से बना है तो जो मनु सब्द है ध्यान लखेंगे यह मनन सब्द से बना है इसका सही जवाब हो जाएगा कि अग्ला कि मनु को किसका पुत्र कहा जाता हूँ तो ध्यान लखेंगे मनु को ब्र слишком का पुत्र कहा जाता है सही जवाब हो जाएगा गिशन Państwo कि राज्य कार कि राजय जा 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 बिल्कुल क्योंकि उसमें और सारे उनकी अंग होते हैं यानि किसायनिक होते हैं प्रजा होती है और जो मंत्री होते हैं वह वहां पर उनका जो विभाग है वह उनकी जो क्वालिटी होती हुद कि योगिता होती ही, तो आप यह चोटा संभा ले एफ इस तड़ा अलग अलग योगिता कि अंसार अलग मंत्रों विद्वाग वित्रण किये गए है । आफ है ये बात कौन से विद्वान ने कही है , तो उनका नाम है मनु भी नमबर सही जबाब होगा अगला है कि इस प्रित्वी पर जोर कुछ भी है और ब्राहमड ही है ब्राहमड ब्रम्भ का फ्रेश्ट पुत्र है ये किस ने कहा है तो ध्यान लखेंगे ये बात जिसने कही है आपको बताना केमेंट सेक्शिर में जरूर ठीक है ये बात कह यह मनु ने नंबर सही जबाब होगा अगला है कि मनु ने राज को कितने भागों में विभक्त किया है तो आप सभी को मालूम ही है मनु ने राज़ को दो भागों में विभक्त किया अगला कि मनु अस्मत में सासन की सफ़े छोटी एकाई क्या कहलाती है तो ध्यान लखेंगे उसको गाउं बोला जाता है निकी ग्राम अगला कि डंड ही राजा है ये किसने कहा है तो डंड ही राजा है ये बात मनु ने कहिए सहीर बापसी होगा ध्यान लखेंगे अगला कि मनु के अनुसार कानून का सबसे महत्पूर्ण स्रोथ कौन सा है तो मनु के अनुसार किसी भी कानून का सबसे बड़ा स्रोथ होता है वेद ठीक है अगला कि मनु के अनुसार नहाया धीस होने चाहिए तो मनु के अनुसार जो नहाया धीस यानि कि जो जज होते हैं किसी भी कोट के ठीक हो ब्रहमण होने चाहिए ये बात मनु कहे रहे हैं ठीक है ध्यान लखेंगे अगला प्रशन है कि किसने कहा कि राजा को साम दाम और भेद नीत का प्रियोग करके अन्य राज्यों को जेतना चाहिए ना कि युद्ध द्वारा तो ये बात प्रोंग बेद्वान आप से एक मालूम कि मनु नहीं कहिए बी नंबर सही जबाब अगला कि मनु ने मंत्रियों की संख्या कितनी बताई है तो ध्यान नकिंगे मनु मनु ने मंत्रियों की संख्या बताई है साथ से आठ भी नंबर सही जबाब होगा अगला है कि किस ने कहा कि राजा का कर्तब है कि वह प्रजा की रच्छा करे और उसके बदले में उसकी उपज का छठा भाग प्राप्त करे ठीक है यानि कि जो वो उगा रहा है या फिर धर्म और राज को परसपर माना है ठीक है एक दूफरे की भिन या एक दूफरे पर निर्भर क्या माना है तो ध्यान लखेंगे मनु ने धर्म को राज को परसपर माना है एक दूफरे पर निर्भर होने पर ठीक है बी नंबर सही जबाब होगा अगला है कि धर्म से मनु का क पाता है तो राज सीग्र ही नस्ट हो जाएगा सासक को यह चेताओनी किस्ने दिए तो जो चताने दिये मनु नहीं दी इसे नंबर सही जवाब होगा अगला है कि मनु ने राजा को सर्वव तो मुखी कल्याण रूँ तो सासक यानि राजा को कौन सी विद्धा बिद्धाओं का उप्योग करने के लिए कहाँ है तो ध्यान लेकिंग इसको भी उन्हों कहा नशी देखेंगा तो हो चोजाए क्यों कि ये जाता कि यह और कि उन्हेंने उप्योग करने के लिए कहा है अगला प्रश्ण प्रस्तित है कि निम्लिकित में से कौन साजनात अस्तंभ पर उकेरे गए चानरों में से एक नहीं है जब आप इसका हो जाएगा अभी नंबर हिरन ठीक है प्रमुक प्रश्ण है ध्यान रखेंगे सही जबाब क् थी कि बुद्ध की पहली प्रतिमा किसके सासनकाल के दौरान उकेरी गई थी तो बुद्ध की जो पहली प्रतिमा है वो कनिष्ट प्रथम के सासनकाल के दौरान उकेरी गई थी सही जबाब सी होगा अगला है कि सुमतिनाथी ने कहा किया था तिर्थांकर को फिच्छा यान अगला है कि बौध धर्म ने समाज के दू वर्गों को अपने पाले में आने की अनुमत देकर एक महत्पूर्ण प्रभाव डाला है वे कौन थे तो वे थे ध्यान रखेंगे महलाएं और सुद्र दी नम्बर सही जबाब अगला कि बौध विहित साहित के महांतम बौध टीका ठीका कार रहे हैं कौन तो ठीका कार रहे हैं ध्यान रखेंगे बहुत ही पूरूप प्रश्ण है अस्वा गोसा ठीक है सही जबाब शिका हो जाएगा बी नम्बर जो इंगलिसमे लिखा ठीक है स्वा गोशा अगला की अजीत नाज तिर्धांकर का जन्म सुक्लुपच्च्च्च की अस्टमितित को हुआ था किस पच्च्च में कीकारवाहि की करणा आदेश जारी हुआ कौन सा तो तुरतिया बहुत संग्र की कारवाह के कारण जो आदेस दारी जारी हुआ वो आदेस था सारनाथ का भी नमबर सही जबाब होगा अगला की महायान बहुत धर्म में उपधेस देने के लिए अपनाइगई भासा कौन से थी तो धयान लखेंगे वो थी बनाने वाला नहीं सामिल भारत में निर्मित यानि कि उसको बनाया गया और भूलिखा गया थीक है निर्मित निर्माण किया गया वह अन्तिम बहुत गरम था उसका क्या नाम है तो ध्यान रहेंगे बहुती हार्ड लेबल का कुश्चन है सई जवाब इसका हो जाएगा आपसे नमबर D ठीक है वाम सत्था पाकिसिनी ठीक है सई जवाब D होगा अगला की जैनियों के अनुसार यानि की जैन धर्म के जो लोग थी उनके अनुसार सुमेति ना थी की गंधारों की संख्या कितनी थी ठीक है तिर नियान में विभाजित था तो ये था ध्यान लखेंगे परमप्रस्णः के लिए तो ये था कनिष्क के सासन काल में बी नंबर सही जवाब अगला की उस सही भाफा का चैन के जिसमें जैन और बौध सही ठीक है जैन और बौध सही लिखा गया था तो उस भाफा का नाम है ध्यान लखेंगे जिसमें जैन और बौध दोनों साहित लिखे गए हैं वो है ए और बी दोनों यानि कि प्राकरत और पाली दोनों है यानि कि ए नम्मर और बी नम्मर सही जवाब होगा ठीक है इंपॉर्टन प्रश्ण है ध्यान लखेंगे अगला कि मिकित में से कि सासक ने कि राजा ने बौध सीत में प्रभीश नहीं किया तो उस प्रमुक राजा का नाम है समध्रगुप्त बी नम्मर सही जवाब होगा अगला प्रश्ण है कि चौथी और अंतिम बौध परसद किसक असक न्याय की भावना और बुद्ध भिच्चु नाग सेना के साथ संबाद के लिए प्रिशिद जैसा कि बौध कार मिलिंडा में वर्डित है पन हो था ठीक है तो एक कोशी इंपार्टर ने फिटालिशी अग्रों भी कर सकते अगला कि बुद्ध धम और संग को मिलाकर ज जाना जाता है वो हैं त्री रत्न सही जबाब यहोगा प्रमुक प्रश्ण ध्यान रखेंगे अगला की कम उमर में संभवनाथ ने क्या किया तिर्थांकर मद धिकालीन बादलों के विखराओं को देखते हुए महसूस करते थे क्या तो महसूस करते थे वहराग अगला प्र सब्सक्राइब अगला की किताब अलब भरुनी ने नंबर सही जबाब होगा अगला की किताब अलब भरुनी भारत कब आया तो अल बिरुनी जो भारत है वो गेर्मी सताब्दी में अगला की अलब भरुनी कहा का निवासी था तो जो इबन बतूता था यह था निवासी मोर मुरक्कों का B No. सही जवाब, अगला कोश्चन है कि फ्रांस्वा बर नियर भारत का बाया तो फ्रांस्वा बर नियर जो है भारत आया था वो 77 सताब्दी में, ठीक है सही जवाब D होगा, अगला कोश्चन है कि इबर बतुता द्वारा लिखा गया यात्रा वरतांत को क्या कहा गया तो इसके द्वारा जो यात्रा वरतांत लिखा गया उसको कहा जाता है या फिर कहा गया है रिहला भी नमबर सही जबाब अगला की रिहला की भासा में लिखा गया है तो ध्यान रखेंगे जो रिहला है ठीक है यह अरबी भाऊ सामें रिखा गया इनमबर सही जवाब होगा इनमबर। समय सासंकाल था महुम्मद घजनवी का उसे समय इभरवतूता जो भारत आया था ठीक अगला कि महमुद घजनवी ने भारत पर कितने बार आकमण किया तो यहां रखेंगे प्रोग प्रश्ण है जो इभरवतूता जो की देश चाहिए था वह नो वर्सों तक दिल्ली में रहा बीनमबर सही जवाब होगा अगला प्रश्ण वहिए आप लोगों की समस्व प्रस्तूत है देखते है कौन सा है कहरा कि नेस्ट कोश्चेरिंग निर्गुर्फंत और सुधारक के रूप में जाना जाता है तो ध्यान रखेंगे प्रमुक प्रश्ण है आपके एक्जाम के और काफी बार आभी चुका एक्जाम में ठीक है तो अनुर्फित में से निर्गुडफंत और फुधारक के रूप में जिफे जाना जाता उनका नाम है उसका सही जवाब हो जाएगा संत कभीर ठीक है कौन है संत कभीर इनमबर सही जवाब होगा अगला कि हुमायव के गुल बदन बेगम के द्वार लिखी गई है अगला क्वेश्चन की अकबर ने इबादत खाना के स्थापना की थी कहां पर तो उसने की थी इसकी असाफना जो की थी फथे पुर्षिकरी में की थी नंबर सही जवाब होगा अगला की मन्शबदारी प्रथा कहां से उधार ली गई थी तो मन सब्दारी जो प्रता है ये उधार ली गई थी मंगोलिया से सही जबाब इसका हो जाएगा सी नंबर ध्यान नखेंगे अगला की साखी सबत रमडी किसके उलेखने कार थे तो इसा सिंपल सी बात आप सभी जानते हैं कि साखी सबत रमेनी ठीक है ये तो इस प्रसने का सही जबाब हो जाएगा अफ्शन नमबर मतब कि तुलफी दाफ ने कौन से फासन काल के समय में रामचेद की मानस की रशना की थी तो उस समय जो सासन था वो अकबर का था उसी समय तुल्फिदार जी ने रामचेद मानस की रशना की थी अगला क्वेश्चन है कि आगरा का किला किसकी द्वारा बनाया गया था तो आप सभी जानते हैं कि आगरा को जो किला है ये अकबर के द्वारा बनाया गया था दंबर शयह जबाब होगा अगला कि गीता गोफिंदा के लिखक साह labels था साहा आलम पहला था यानी फ़स्ट था है सईटभाप सी होगा अगला कोश्चन है कि दिल्ली फलतनत की दरबारी भांफा कौन सिथी तो दिल्ली फलतनत जो दर्वारी भाँफाति फार्शी ती एक परगने का परभारी और बोला जाते हैं थीक है तो आज किस वीडियों करीब करी मैंने आपको 50-55 कोश्चन बता हैं बाकि और भी 50-50 कोश्चन है कुल मिलाके इस पीडियों में 100 कोश्चन है समय ज्यादा है नहीं इफ लिए यह पूरी पूरी पीडियो अगर आपको सॉल्वड यानि की विध एंसर सही चाहिए तो आप हमारे वीडियो की रेस्क्राइब में टेलीग्राम वट्सअप का लिंक दिया गया है वट्सअप पे जोईन होने के बाद गूरूप पे आप में परस्टन मेसिट कर दीजिए कि सिक्स समेस्टर प्रोडिकल साइंस फर्स्ट वेपर की जो सॉल्वड एंसी क्यू टाइ कर आएंगे किसी भी प्रकार की कोई मानिस मार्किंग नहीं है और यह कोशिश करिएगा कि जल्दी जल्दी प्रश्णों उत्तर देने का प्रियाज करीगा क्योंकि समय बहुत सौट रहता दो ही गंटे का समय रहता है अगर आप पहले दूफरे प्रश्ण पर ज्यादा टा सही समय पर अपने कोश्चन का उत्तर देजिएगा बाकी आपका अपना ही चैनल सेक्स्काइब कर लीजिएगा मिलते हैं को और ने वीडियो में जहें